नमस्कार। 2024 में देश में एक बड़ा सियासी संग्राम होने वाला है, आम चुनाव होने वाले हैं। एक तरफ है बीजेपी के नेतृत्व वाला एनडीए और दूसरी तरफ इंडिया अलायंस आप देख रहे हैं, जहां पर तमाम बड़ी पार्टियां एक साथ आने की कोशिश कर रही हैं, कुनबा मजबूत रखने की यहां कोशिश की जा रही है। इस पर बात करने से जरूरी इस समय हम अलग-अलग राज्यों में जिस तरीके के, के हालात बनते हुए देख रहे हैं उस पर बात करना चाहते हैं और उसमें हम बात करेंगे आज महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र जो कि राजनीतिक तौर पर बहुत महत्वपूर्ण है, यहां पर 48 लोकसभा सीटें आती हैं। बीजेपी और शिवसेना का अलायंस रहा इससे पहले और बहुत ही मजबूती से चुनाव लड़ा गया और अच्छी जीत यहां दर्ज की गई। लेकिन हालात देखिए, पूरी तरीके से पांच साल में हालात बदल चुके हैं। शिवसेना दो धड़ों में बढ़ चुकी है, शिवसेना यूबीटी और आप देख रहे हैं एक शिवसेना का धड़ा जो इस समय बीजेपी के साथ है एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में। दूसरी तरफ Ajit pawar के गुट में एनसीपी अलग हो चुकी है, एनसीपी sharad Pawar से अलग होकर Ajit pawar का अलग गुट है जो बीजेपी में सहयोग कर रहा है, एनडीए के साथ जुड़ चुका है। 2024 के लोकसभा चुनाव के मद्देनजर जो पहला फेज है, जो 19 अप्रैल को वोटिंग होनी है, महाराष्ट्र की पांच सीटें आएंगी लोकसभा की, जहां पर 19 अप्रैल को पहले फेज में वोट होगा। इस समय महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और मौजूदा समय में उप मुख्यमंत्री Devendra Fadanvis की मुश्किलें बढ़ गई हैं, क्योंकि बीजेपी के अच्छे प्रदर्शन को लेकर जो 45 सीटें एनडीए अलायंस जीत पाए, उसके उसकी जो बड़ी जिम्मेदारी है वो इस समय Devendra Fadanvis के पास है। उनको ना सिर्फ बीजेपी जहां पर चुनाव लड़ रही है वहां पर फोकस करना है, बल्कि जो सहयोगी घटक दल हैं वहां भी ये पूरी कोशिश करनी है कि समन्वय बना रहे। जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं वो सहयोगियों को जिताने के लिए पूरी कोशिश लगा दें, जो स्थानीय नेता हैं, जिन क्षेत्रों में विधायक मजबूत स्थिति में है वो लोकसभा कैंडिडेट की पूरी मदद करें। कार्यकर्ता एकजुट होकर Ajit pawar का जो गुट है या एकनाथ शिंदे के गुट वाली शिवसेना है उसका पूरा सहयोग करें और उनको जिताने के लिए पूरी जी जान लगा दें। यहीं पर पेंच फंसा हुआ है। पांच सीटें हैं जहां पर चुनाव होना है पहले फेज में। पहले फेज यानी 19 अप्रैल को जिन पांच सीटों में महाराष्ट्र में मतदान होना है उसमें नागपुर है, रामटेक है, भंडारा गोंदिया है, चंद्रपुर है और गढ़चिरौली है। जैसा कि आप संग्राम जानते हैं कि कितना पेचीदा हो चुका है, क्योंकि यहां पर मुश्किल हालात ऐसे बने कि दो पार्टियों के धड़े टूट कर आ चुके हैं। जो मुश्किल हालात इसलिए मैं बोल रहा हूं क्योंकि यहां पर एनसीपी के साथ बीजेपी लंबे वक्त तक लड़ती रही है, स्थानीय स्तर पर कार्यकर्ता और नेताओं में टकराव होता रहा है। अब उसी Ajit pawar के गुट की एनसीपी का समर्थन करना, शिवसेना के एक धड़े का समर्थन करना, ये एक बड़ा पेच फंसा हुआ है। सबसे पहले हम बात करेंगे सतारा और Madha Loksabha Seat को लेकर। सतारा में सबसे मुश्किल हालात इसलिए बन गए क्योंकि यहां पर बीजेपी ने जो उम्मीद थी बीजेपी को कि यहां पर यह सीट उनके खाते में जाएगी, जो इस समय एनसीपी का जो Ajit pawar का गुट है उसको यह सीट मिल चुकी है कोटे के तहत सतारा सीट। सतारा से बीजेपी फील्ड करना चाहती थी राज्यसभा सांसद उदयन राज राजे भोसले को। उनका एक क्षेत्र में बहुत प्रभाव है और वो एनसीपी से चुनाव जीत चुके हैं 2019 में सांसदी का, और उसके बाद जब विधानसभा चुनाव 2019 में होने थे तो अक्टूबर के दरमियान उन्होंने बीजेपी का दामन थाम लिया। उसके बाद यहाँ उपचुनाव हुए, लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा और एनसीपी जो उस समय अविभाजित थी वहां के नेता यहां से चुनाव जीतते हैं। Ajit pawar के गुट को यह सीट मिल चुकी है। अब चुनौती इस समय बीजेपी की यह है कि भोसले से जो वादा किया कि यहां से उन्हें चुनाव लड़ाया जाएगा, वो सीट उनको दी जाए, लेकिन अब मनाने की कोशिश हो रही है। जो सूत्रों से जानकारी, लंबी मीटिंगों का दौर जारी है। फडणवीस की कोशिश रही, गुरुवार को एक लंबी मीटिंग हुई, बुधवार को एक लंबी मीटिंग हुई, और वो ये कोशिश कर रहे थे कि भोसले मान जाएं कि वो एनसीपी Ajit pawar गुट के सिंबल पर यहां से चुनाव लड़ें, यानी उनकी पार्टी की तरफ से यहां चुनाव लड़ें। और ऐसी जानकारी मिल रही है कि शायद इससे एनसीपी के Ajit pawar को कोई दिक्कत नहीं है, भोसले मान जाएंगे, ऐसी भी संभावना जताई जा रही है। लेकिन थोड़े से यहां पर पेचीदा हालात हैं क्योंकि लगातार मीटिंग का दौर जारी है और उसके बाद हमें जानकारी है कि ये जो सारी मीटिंगें हुई हैं, सारी बातचीत हुई है, फडणवीस ने ये जानकारी गृह मंत्री अमित शाह को भी दी है। तो यहां पर एक कोशिश हो रही है कि किस तरीके से सतारा की सीट को निकाला जाए, क्योंकि पिछले चुनाव में सतारा सीट अविभाजित एनसीपी ने जीती थी। एनसीपी का यहां पर काडर बहुत मजबूत है और बीजेपी नहीं चाहती है कि वहां पर किसी तरह का टकराव ऐसा हो कि पार्टी को सीट का नुकसान हो। तो एक फडणवीस को जिम्मेदारी दी गई है कि वो भोसले को मनाएं या फिर ऐसी कोशिश करें कि भोसले भी मान जाएं और Ajit pawar के गुट का जो भी उम्मीदवार यहां से चुनाव लड़ता है वो चुनाव जीते। और इसके बाद हम बात करेंगे Madha Loksabha Seat की, जहां से बीजेपी ने अपने सिटिंग एमपी रंजीत नायक निंबालकर को टिकट दिया है और पार्टी का एक धड़ा इससे नाराज है। पार्टी के धड़ा यानी कि विजय सिंह मोहिते पाटिल, जो कि पार्टी के कद्दावर नेता, वरिष्ठ नेता हैं, वो अपने भतीजे के लिए सीट चाह रहे थे, लेकिन पार्टी ने उनको ना टिकट देते हुए निंबालकर को टिकट दी। उसके बाद से खुले तौर पर मोहिते ने इसका विरोध किया। इसके बाद आनन फानन में फडणवीस को इस जिम्मेदारी फिर से उठानी पड़ी कि Madha Loksabha Seat में किसी तरह का टकराव ना हो, दो धड़े ना बच जाएं। इसके बाद निंबालकर और मोहिते को सामने बैठाकर मनमुटाव दूर करने की कोशिश की गई है। कितना मनमुटाव दूर हुआ है, पार्टी को इसका फायदा हो पाएगा, नुकसान होगा या भीतरघात की संभावना के चलते जो आशंका व्यक्त की जा रही है उससे बीजेपी को नुकसान होगा। तो Madha Loksabha Seat पर भी सिरदर्द हो चुका है फडणवीस के लिए, क्योंकि यहां पर दो धड़े खुले तौर पर अपनी नाराजगी जाहिर कर चुके हैं। हालांकि अभी पीस मेकर की भूमिका में है फडणवीस और ये कोशिश की गई है, ये फीडबैक भी दिया पार्टी नेतृत्व को, यहां पर सब कुछ ठीक है। इसके अलावा एक और सीट है जो बड़ा दिलचस्प मुकाबला है, उस सीट की हम बात करेंगे, बारामती लोकसभा सीट। बारामती जो एनसीपी का एक तरीके से स्ट्रांग होल्ड है, supriya sule यहां से सांसद हैं। supriya sule sharad Pawar के गुट वाली एनसीपी से यहां चुनावी मैदान में होंगी और उनके सामने उनकी भाभी होंगी। Ajit pawar ने अपनी पत्नी सुनेत्रा पवार को यहां से चुनावी मैदान में उतारा है, वो इस सीट से चुनाव लड़ेंगी। तो एक परिवार में किस तरीके से खींचतान होने वाली है बारामती सीट को लेकर, वो आपने देखा। बड़ा दिलचस्प मुकाबला होने वाला है। लेकिन मुश्किलें Ajit pawar की ये नहीं है सिर्फ कि वो पार्टी आपकी जो लड़ाई है पारिवारिक लड़ाई में बदल चुकी है, एक तरीके से पार्टी दो हिस्सों में बटी और उसके सामने चुनौती है कि उन्हें ये सीट निकाल कर देनी है। बीजेपी के कद्दावर नेता हर्षवर्धन, जो कि इंदापुर विधानसभा सीट से विधायक हैं और इंदापुर जो सीट है वो आती है इसी बारामती संसदीय क्षेत्र में। उनका एक लंबा इतिहास रहा है Ajit pawar के खिलाफ राजनीति करने का। हर्षवर्धन इस बात से नाराज हैं और ये एक आशंका है क्योंकि वो खुले तौर पर विरोध करते रहे तो वो अगर मुश्किल हालात पैदा करते हैं तो इस सीट को Ajit pawar के लिए निकाल पाना मुश्किल होगा। ऐसे में यहां पर भी बड़ी भूमिका में आ चुके हैं Devendra Fadanvis और यहां पर मनाने की कोशिश की गई। हर्षवर्धन से कहा गया कि वो पार्टी हित में सोचें, 45 सीटों का टारगेट रखा है एनडीए ने, उसे पूरा करने के लिए एक एक सीट पर फोकस करना, एक एक सीट पर ध्यान देना, आपसी मनमुटाव को दूर रखते हुए काम करना, कार्यकर्ताओं को यह समझना होगा कि बीजेपी के साथ जो अलाई है अगर वो जीतेगा तो फायदा एनडीए को होगा, बीजेपी को होगा, इस हित में काम करना होगा। तो ये तीन सीटें हैं जो भीतरघात स्थिति बनी हुई है बीजेपी की, उसे हल करने की कोशिश इस समय Devendra Fadanvis कर रहे हैं। लगातार मीटिंगों का दौर जारी है। अब देखिए आप सतारा में, माढ़ा में और बारामती में क्या होने वाला है, ये चुनावी नतीजे बताएंगे और ये साफ कर देंगे ये जो कोशिश की गई है और इसके बाद जो फीडबैक दिया गया केंद्रीय नेतृत्व को, उसका असर हुआ है या नहीं हुआ है। हालांकि बीजेपी के जो स्टेट प्रेसिडेंट है वहां पर वो ये आश्वस्त कर रहे हैं, वो Devendra Fadanvis के साथ लगातार मीटिंग कर रहे हैं चंद्रशेखर बावनकुले, और ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह का भीतरघात ना हो। लेकिन अभी क्या स्थिति फंसेगी चुनाव तक, ये जरूर हम आपको बताएंगे।